Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे झटपट बनने वाला मालपुआ और होली में तो इसे बनाना ही चाहिए, खाने में काफ़ी टेस्टी होता है। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद आएगा बेल बटन, उसे भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आज हम बनाएँगे बिना chashni वाला मालपुआ और इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, फटाफट से बन जाता है। तो सबसे पहले हम इसके लिए बैटर तैयार करेंगे। यहाँ हमने एक कटोरी मैदा लिया है, एक कटोरी यहाँ पर हम सूजी लेंगे। तो दोनों चीज़ों की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए, बराबर मात्रा में लेंगे। और वज़न में देखेंगे तो ये सौ ग्राम मैदा और सौ ग्राम सूजी है। और यहाँ पर मैंने सौ ग्राम चीनी का पाउडर बना लिया है। तो यहाँ हम इसमें चीनी का पाउडर डाल देंगे। थोड़े से यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स जो भी आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा काजू, बादाम और किशमिश डाला है। थोड़ा सा इलायची पाउडर चुटकी भर। और इसमें मैंने 200 ग्राम दूध लिया था, तो 200 ग्राम दूध डाल करके इसको हम अच्छे से मिक्स करके बैटर बना लेंगे। नॉर्मल दूध था उबला हुआ। और इसका हम एक अच्छा सा बैटर हम तैयार कर लेंगे अच्छे से मिक्स करके। इसका बैटर ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। जैसे हम पकौड़े बनाने के लिए बैटर बनाते हैं ना, वैसे ही बनाना है। और अभी आप देख सकते हैं किस तरह का मैंने इसको, इसका बैटर बनाया है। मैंने इसमें पूरा 200 ग्राम दूध डाला था। तो आप वज़न से मैंने सारी चीज़ें बताया है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, इसी हिसाब से आप डालिएगा। और एक घंटे के लिए हम इसको रखेंगे रेस्ट के लिए। और एक घंटे बाद मैं आपको दिखाती हूँ, एक घंटे तक ये अच्छे से फूल जाएगा। तो चलिए हम एक घंटे इसको रख देते हैं। और यहाँ पर देखिए एक घंटा हो चुका है। और ये देखिए पहले कितना ज़्यादा लिक्विड दिख रहा था और काफ़ी अच्छे से ये फूल गया है और पहले से गाढ़ा हो गया है। तो पहले हम इसको एक बार मिलाएंगे। और अब हम यहाँ पर डालेंगे दो बड़ा चम्मच मलाई, दूध की जो मलाई होती है वही है। इससे काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है, वैसे ऑप्शनल है। और थोड़ा सा यहाँ पर बस एक चम्मच के लगभग दूध डाल करके इसको हम थोड़ा सा पतला करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको दो से तीन मिनट तक जो चम्मच होती है उसके बैक साइड से इसको हम अच्छे से फेंटेंगे ताकि बैटर हमारा काफ़ी अच्छा स्मूथ हो जाए। क्योंकि हमने इसमें सूजी डाला है तो सूजी थोड़ा मोटा होता है।
तो इसको हम अच्छा स्मूथ कर लेंगे बैटर को दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेंट करके। और अब हम चलते हैं इसको तलने के लिए। तो बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। तो एक चम्मच यहाँ पर हम लेंगे भर करके, जो करछी होती है वही मैंने लिया है। और तेल इसके लिए हमें मीडियम गरम चाहिए और यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। गैस के फ्लेम को भी मीडियम रखेंगे और बिल्कुल सेंटर में हम डालेंगे बैटर को और एक ही जगह आपको डालना है। तो एक चम्मच मैंने पूरा बैटर यहाँ पर डाला है और जब तक ये तेल के ऊपर ना जा, आ जाए अच्छे से अपने आप ही, तब तक आपको बिल्कुल भी इसको टच नहीं करना है। और इस तरीके से तेल इसके ऊपर हम डालेंगे ताकि अच्छे से फूल जाए। देखिए कितना बढ़िया तरीके से फूला है। और जैसे ही एक तरफ से आपको गोल्डन कलर इसमें दिखने लगे तब आपको पलट देना है इसको। दोनों ही तरफ से अच्छा सा कलर आने तक इसको हम तलेंगे मीडियम फ्लेम पे ही। और देखिए कितना बढ़िया फूला है और काफ़ी बढ़िया बना भी है, गोल एकदम अच्छे शेप में भी आया है। तो यहाँ देखिए एक मालपुआ बन करके यहाँ पर तैयार है। दूसरा भी हम आपको यहाँ पर बनाकर दिखाते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल सेंटर में डालना है, एक ही जगह डालना है, ये अपने आप ही अच्छा से शेप ले लेगा। और इस तरीके से तेल हम डालेंगे। देखिए कितना बढ़िया से फूल रहा है। तो बैटर जब स्मूथ बनेगा ना तो अच्छे से अपने आप ही फूलेगा। और इसको हम पलट देते हैं, इसको भी हम अच्छे से तलेंगे दोनों तरफ से गोल्डन कलर आने तक। कलर आपको इसके ऊपर जैसा चाहिए, थोड़ा डार्क या थोड़ा लाइट, वैसे आप इसको तल सकते हैं। तो ऐसे ही करके हम यहाँ पर सेम प्रोसेस से सारे बना लेंगे, सारे मालपुए। तो ये देखिए इसके ऊपर भी अच्छा सा कलर आ चुका है, इसको भी हम निकाल लेते हैं और बाकी का भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये लीजिए यहाँ पर मैंने सारे मालपुए बना लिए हैं और देखिए कितना बढ़िया सारा मालपुआ बना है, सारे बहुत ही अच्छे से फूले हैं और काफ़ी टेस्टी बना है। आप देख सकते हैं ये बिना किसी झंझट के फटाफट से बन जाता है, इसमें chashni वगैरह बनाने की झंझट नहीं है। और यहाँ हम आपको तोड़कर दिखाते हैं कितना बढ़िया ये सॉफ्ट बना है और अंदर से भी बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, एकदम अच्छे से फूला है, काफ़ी टेस्टी बना है। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।